नमस्कार दोस्तों, आज मैं अपने काफ़ी व्यूअर्स के कहने पर इस वीडियो में simple salwar की कटिंग और stitching आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। फ्रेंड्स, स्क्रीन पर जो आपको सूट दिखाई दे रहा है ये मेरे बुटीक कलेक्शन में से एक है और आप भी ऐसे ही क्लासी सूट पहनना पसंद करते हैं तो इन्हें परचेज़ करने के लिए आप हमारा WhatsApp group ज्वाइन कर लें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। salwar cutting का मैं सबसे आसान तरीका आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। इसमें जो मैंने फैब्रिक यूज़ किया है ये ढाई मीटर है। अब देखिए, salwar के फैब्रिक को पूरा खोल के पहले मैंने इसे लंबाई में फोल्ड किया है। देखिए, एक साइड से ये बंद है। अब इसको फिर से फोल्ड करके पहले हम साइड से इसमें से ये किनारी कट कर लेंगे। इसमें से हम नाड़ा बनाएंगे। सबसे पहले हमें नाड़े के लिए ये कपड़ा कट करना है, इससे नाड़ा मजबूत बनता है। अब हम salwar कट करेंगे। salwar की टोटल लेंथ है 40 इंचेस, उसके हिसाब से हमें यहाँ salwar को कट करना है। देखिए, पहले ही इसे मैंने लंबाई में फोल्ड कर लिया है। अब इसको हम पूरा चौड़ाई में फोल्ड करेंगे। अगर आपको बिना कलियों वाली salwar बनानी है तो इसे पूरा फोल्ड करें, और अगर आपको कलियों वाली salwar बनानी है और इसमें घेरा बढ़ाना है तो इस तरीके से कपड़े को अपने तरफ मूव कर लें। देखिए, यहाँ से हम दो कलियों वाली ये salwar बनाएंगे। अब देखिए, यहाँ salwar की लेंथ है 40 इंचेस, इसमें मैं 6 इंच का बेल्ट लगाऊंगी तो 34 इंच यहाँ हमें ये salwar कट करनी है। 34 में भी हम 2 इंच ऐड करेंगे। 36 इंच पे इस तरीके से मार्क कर लें। यहाँ सीधी लाइन खींच लें। अब इससे करीब डेढ़ इंच ऊपर की तरफ आएं। आधा इंच हम ऊपर बेल्ट लगाएंगे, उसमें सिलाई में जाएगा, तो डेढ़ इंच इस तरीके से मार्क कर लें। ये पौंचे के लिए है। पौंचे की चौड़ाई मैंने सात इंच ली है, उसमें भी हम सिलाई का ऐड करेंगे। डेढ़ से दो इंच एक्स्ट्रा ले लें सिलाई के लिए। पौंचे की साइज़ जो भी आप पहनना पसंद करते हैं वहाँ तक मार्क करके और उसमें सिलाई का ऐड कर लें। देखिए, पौंचे का मैंने इस तरीके से मार्क किया है। अब क्रॉच के लिए हम मार्क करेंगे। टोटल क्रॉच लेंथ हमें 15 इंच रखनी है, जिसमें 6 इंच का बेल्ट जाएगा, तो यहाँ पर हम 9 इंच पे इस तरीके से मार्क कर लेंगे। अब यहाँ क्रॉच के मार्क से नीचे पौंचे के मार्क तक हम इस तरीके से स्लांट में टेप को सेट करेंगे और यहाँ मार्किंग कर लेंगे।
ये पूरा सलवार का शेप आ चुका है। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। कटिंग करने के बाद अब साइड से जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको इस तरीके से घुमाकर यहाँ हम कलियाँ काटेंगे सलवार के लिए। जो दो कलियाँ हमें चाहिए वो यहाँ से हम कट कर लेंगे। इस तरीके से जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे हटा लें। अब यहाँ सलवार में अगर आप मियानी लगाना चाहते हैं तो उसे कट कर लें, अगर मियानी नहीं लगाना चाहते तो सलवार में क्रॉच से लेकर इस तरीके से स्लांट में मार्क करें। देखिए जैसे मैंने दिखाया है इस तरीके से मार्किंग कर लें और इसकी कटिंग करें। सलवार की पूरी कटिंग हो चुकी है। अब हम बेल्ट की कटिंग करेंगे। बाकी बचे हुए कपड़े को इस तरीके से फोल्ड कर लें। अब बेल्ट की लंबाई हमें छः इंच चाहिए, उसमें हम दो इंच ऐड करेंगे। आठ इंच पे इस तरीके से मार्क कर लें। ये आठ इंच लंबी स्ट्रिप हम यहाँ से कट कर लेंगे। एक और स्ट्रिप भी कट कर लें। अब यहाँ बेल्ट की जो तैयार चौड़ाई है वो मुझे 25 इंच चाहिए, उसमें हम एक इंच ऐड करेंगे, 26 इंच पे मार्क कर लें। और बाकी जो जॉइंट आएगा वो दूसरी वाली स्ट्रिप में से हम यहाँ पर जॉइंट कर लेंगे। उसके बाद जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे कट कर लें। ये बेल्ट की कटिंग हो चुकी है। अब stitching में सबसे पहले हम बेल्ट को तैयार करेंगे। देखिए इसमें दो जॉइंट आए हैं। कपड़े को आमने सामने रखें, पहले एक जॉइंट को पूरा करें। देखिए अब जो दूसरा जॉइंट है उसमें हमें नाड़े के लिए होल भी करना है, तो उसमें कैसे stitching करनी है। देखिए करीब डेढ़ इंच तक पहले इस तरीके से इसे बंद कर लें, यहाँ डबल स्टिच कर लें और इसे मशीन से निकाल लें। अब इस स्टिच के बाद करीब एक इंच छोड़ दें। अब यहाँ दूसरी साइड से हम फिर से यहाँ तक डबल स्टिच कर लेंगे।
अब इस जॉइंट को पूरा खोलकर इस तरीके से दोनों साइड से हम फोल्ड करके और स्टिच कर लेंगे। देखिए इस तरीके से नाड़े के लिए ये होल तैयार हो चुका है। अब जो हमने नाड़ा कट किया था उसको इस तरीके से डबल फोल्ड करके और स्टिच कर लें और नाड़ा तैयार करें। नाड़ा तैयार होने के बाद अब इसको हम इस बेल्ट में डालते जाएंगे और ऊपर से फोल्डिंग कर लेंगे। देखिए नाड़े को इस तरीके से इस होल में से निकाल लें और ऊपर से जितना हमने फोल्डिंग का रखा है इस तरीके से से फोल्ड करके और नाड़े को कवर कर देंगे। अब इस फोल्डिंग को बिल्कुल किनारी पर सिलाई करते जाएं और नाड़े को अंदर दबाते जाएं। ध्यान रखें नाड़ा अंदर सिलाई में नहीं आना चाहिए। पूरे बेल्ट को इस तरीके से नाड़े के साथ तैयार करें। अब देखिए जो दो कलियां हमने इस सलवार के लिए कट की हैं उन दोनों को हमें यहाँ स्टिच करना है। कलियों को जोड़ते टाइम भी ये ध्यान रखना है कि दोनों साइड का कपड़ा आमने सामने होना चाहिए। इस तरीके से सामने वाली एक और कली को भी स्टिच कर लें। अब दोनों को आमने सामने रखकर यहाँ क्रॉच लाइन को हम स्टिच करेंगे। एक साइड की क्रॉच को स्टिच करने के बाद इसके सामने वाले क्रॉच को भी स्टिच कर लें। अब हमें सलवार का पोंचा तैयार करना है। इसके लिए मैंने ये बेल्ट रोल लिया है। जितना भी पोंचे की चौड़ाई आपने रखी है उतना हमें यहाँ बेल्ट रोल कट करना है। अब देखिए ये सलवार का कपड़ा मैंने उल्टा रखा है। अब इस बेल्ट रोल को अंदर की तरफ रखें, इसको पूरा कवर करें। इस तरह कपड़े से पूरा कवर करके और एक सिंगल स्टिच कर लें। जो बिगिनर्स हैं वो भी इस तरीके से पोंचा तैयार करेंगे तो पोंचे में एकदम फिनिशिंग आएगी।
देखिए एक सिंगल स्टिच करने के बाद इसको फिर से डबल फोल्ड कर लें और यहाँ किनारी पर एक स्टिच कर लें। अब इसको सीधा करके हम यहाँ किनारी पर दूसरी साइड भी स्टिच कर लेंगे। देखिए इस तरीके से पोंचे में अंदर जो भी आपको डिज़ाइन बनानी हो वो आप बना सकते हैं। मैंने यहाँ सीधी सिलाइयों से इस तरीके से पोंचा तैयार किया है। दोनों साइड के पोंचे को तैयार करने के बाद अब हम यहाँ इनको बंद करेंगे। देखिए जितना भी आपको तैयार पोंचा चाहिए वहाँ तक मार्क कर लें। यहाँ मुझे सात इंच का तैयार पोंचा रखना है तो हम सात इंच पे यहाँ मार्क कर लेंगे। अब देखिए सात इंच के बाद इस सलवार को यहाँ से बंद करने के लिए इसे इस तरीके से स्लांट में स्टिच करना है। अब देखिए इसमें करीब डेढ़ इंच, डेढ़ से दो इंच अंदर सिलाई में दबाना है, मगर जो क्रॉच वाली एरिया है वहाँ पर हमें ज़्यादा कपड़ा नहीं दबाना है सिलाई में, क्योंकि अगर आप वहाँ ज़्यादा सिलाई में दबाएंगे तो क्रॉच टाइट हो जाएगी। दोनों पौंचों की साइज़ सेम रखकर और इस तरीके से स्टिच कर लें। पौंचे वाली सिलाई करने के बाद अब हम इसमें बेल्ट लगाएंगे। देखिए बेल्ट को इस तरीके से पकड़ना है, जिस साइड हमने नाड़ा लगाया है उसके सामने वाली साइड इस तरीके से कट लगा दें। ये बैक साइड में क्रॉच एरिया और ये दोनों पॉइंट्स एक जगह पर आएंगे। ठीक है, अब हम इसको फिर से फोल्ड करेंगे। अब ये हमारे सलवार के साइड्स के कट हैं। ठीक है, ये दोनों कट्स हमारे सलवार के साइड में आएंगे। अब देखिए बैक साइड की जो क्रॉच है उसके दोनों तरफ इस तरीके से प्लेट्स बनाएं। देखिए दो छोटी-छोटी प्लेट्स बना लें। ये बैक साइड वाला एरिया है।
देखिए क्रॉच के दोनों साइड मैंने आमने सामने इस तरीके से प्लेट्स बना ली हैं। अब बेल्ट में जो हमने बैक के लिए कट लगाया था, देखिए जो नाड़े के बिल्कुल सामने वाला कट है, ठीक है, ये वाला बैक साइड में आएगा। इसको बैक वाली क्रॉच पर इस तरीके से सेट कर लें और यहाँ से स्टिच करना स्टार्ट करें। सलवार के साथ हम इस तरीके से बेल्ट को यहाँ जोड़ते जाएंगे। अब देखिए इस स्टिच को हमें कंटिन्यू रखना है जब तक जो साइड वाले हमने मार्किंग की थी वो मार्किंग ना आ जाए। देखिए ये साइड वाली मार्किंग है, यहाँ तक बिल्कुल सीधी स्टिच करते जाएं। अब आप यहाँ से ही प्लेट्स बनाना स्टार्ट करें या इस कट के बाद करीब दो से तीन इंच छोड़कर और फिर प्लेट्स बनाएं। अब जो नाड़े वाली साइड है और जो फ्रंट की क्रॉच लाइन है वो दोनों एक जगह पर मिलाकर इस तरीके से पिन अप कर लें। अब सलवार का जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसमें से हमें प्लेट्स बनानी है। देखिए क्रॉच लाइन तक इस पूरे बेल्ट को हमें कवर करना है और पूरे में प्लेट्स लगाते जानी है। जितना भी घेरा आपने सलवार में रखा है उसके हिसाब से यहाँ पर प्लेट्स बनेगी। अगर आपने घेरा ज़्यादा रखा है तो प्लेट्स ज़्यादा बनेगी, घेरा कम रखा है तो प्लेट्स कम बनेगी। प्लेट्स का जो फेस है वो क्रॉच के सामने होना चाहिए, ये ध्यान रखिएगा। सभी प्लेट्स एक ही साइज़ की होनी चाहिए। अब देखिए ये जो फ्रंट की क्रॉच लाइन है और जो नाड़े वाला साइड है हमारे बेल्ट का, वो दोनों एक ही जगह पर होने चाहिए। अब देखिए दूसरी वाली साइड भी जो हमने साइड का मार्किंग किया है उससे करीब दो इंच आगे की तरफ इस तरीके से पिन अप कर लें। अब जो बाकी एक्स्ट्रा कपड़ा है वहाँ हम फिर से प्लेट्स बनाएंगे। अब देखिए यहाँ पर भी प्लेट्स का जो फेस है वो क्रॉच के सामने होना चाहिए। पूरे में इक्वल प्लेट्स बनाते जाएं और इस बेल्ट को सलवार के साथ फिक्स कर लें। आप यहाँ प्लेट्स की जगह मशीन से गैदर्स भी बना सकते हैं।
आप इस स्टिच को कंटिन्यू रखें, जहाँ से हमने स्टिच स्टार्ट की थी वहीं जाके हमें इसे ख़त्म करना है। देखिए बेल्ट पूरा अटैच हो चुका है। अब यहाँ बेल्ट के ऊपर तरफ हम करीब चौथाई इंच तक एक स्टिच करेंगे। इससे पूरे बेल्ट में अच्छे से फिनिशिंग आ जाएगी। फ्रेंड्स, ये सिंपल और इजी कलियों वाली सलवार तैयार हो चुकी है। अगर आपको मेरा ये मेथड इजी लगा हो तो लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ऐसे ही नए नए आइडियाज़ के साथ हम फिर मिलेंगे। तब तक के लिए bye and thank you watching for this video.